आज लाई हूँ छोले बनाने का ऐसा ज़बरदस्त और यूनिक तरीका जिसमें बिना छोले उबाले सारी चीज़ें कुकर में डालिए और पाँच मिनट में सिर्फ दो चम्मच तेल से एकदम ज़बरदस्त छोले बनके तैयार होंगे। एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करके देखें, आपको बहुत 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 पसंद आएगी। चलिए देख लेते हैं उससे पहले।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ अश्मी और स्वागत है आपका मेरे चैनल AshmisFood में। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए बनाना शुरू करते हैं ऐसी शानदार और टेस्टी रेसिपी को।
तो छोले बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे काबुली चने लेके रात भर के लिए छः से सात घंटे के लिए अच्छे से सोक करने रख दिया था। ये अच्छे से सोक हो चुके हैं तो मैं दो पर्सन के हिसाब से यहाँ पे एक Cup Kabuli Chana लिया था। अब बस आपको कुकर लेना है, ना ही छोले को बॉईल करना है अलग से, ना ही कोई तामझाम करना है। तो ये देखिए इसमें कुकर में डालने के बाद ये मैंने ली है पालक एक बोल। पालक अच्छा सा वॉश करके मैंने इसे फाइनली चॉप कर लिया है, ये वो डाल देंगे। उसके बाद सारी चीज़ें जैसे मैंने बोला तो मैंने यहाँ पे दो प्याज लिया है, उसको भी ऐसे फाइनली चॉप किया। सारी चीज़ों को एकदम फाइनली चॉप करिएगा आप। उसके बाद मैंने यहाँ पे दो टमाटर ले लिए हैं। आपने ऐसा अनोखा तरीका आज से पहले शायद ही कभी यूट्यूब में देखा हो, एक बार आप ट्राई करके देखिए, आपको बहुत पसंद आने वाले हैं ये छोले। और अब मैंने यहाँ पे लहसुन, अदरक और मिर्च को ऐसा बढ़िया सा कद्दूकस कर लिया था, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। आप रेडीमेड जिंजर गार्लिक भी यूज़ कर सकते हैं, बट इससे इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। सबसे सीक्रेट इंग्रेडिएंट ये है जीरा और होल Coriander Leaves. इसको मैंने रात भर के लिए इन्फ्यूज़ करके रख दिया था, सोक करके रख दिया था। सारा जो भी टेस्ट आने वाला है ना छोले का, सिर्फ इसी का ही है। बहुत ही सीक्रेट तरीका है, इस तरीके से आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। रात भर के लिए इसको मैंने भिगो दिया था और बस मैंने इसको इसी में डाल दिया है। डालने के बाद आप इसमें डाल दीजिए धनिया की पत्ती अच्छे से। उसके साथ ही स्पाइसेस लगेंगे, जैसे मैंने यहाँ पे हल्दी पाउडर डाल दिया है। उसके बाद मैंने थोड़ा सा Red Chilli Powder डाला है। आपको कोई चीज़ अगर नहीं खाना है आप उसको स्किप भी कर सकते हैं। यहाँ Kashmiri Red Chilli Powder डाला था, तीखा नहीं होता है, उससे कलर अच्छा आता है। उस पर नमक डाल दीजिए। अब मैंने यहाँ पर एक चम्मच लिया है रोस्टेड kasuri methi, इसको ऐसे डाल दीजिए, इससे टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। ये सारी चीज़ें डाल देंगे। अब मैंने यहाँ पर जैसे बोला आपको सिर्फ दो चम्मच तेल लगेगा, उसके अलावा आपको कुछ नहीं डालना है। ये देखिए यहाँ मैंने डेढ़ चम्मच तेल लिया है, आधा चम्मच तेल मैं आगे यूज़ करने वाली हूँ, मैं आपको बताऊँगी। अब आपको जितना भी ग्रेवी चाहिए ना उतना पानी डालिए, थोड़ा ठीक ही रखिएगा क्योंकि छोला है। ये पालक छोले इतने डिलीशियस और इतने टेस्टी बनते हैं, बिल्कुल हेल्दी तरीके से, ज़्यादा तेल भी नहीं होगा, ज़्यादा मसाला भी नहीं होगा।
को ढक के आप मीडियम से हाई फ्लेम में छः से सात सीटी आने तक बढ़िया सा कुक कर लेंगे, तभी आपके छोले अच्छे से पकेंगे। और ये देखिए छः से सात मिनट हो चुके थे, प्रेशर अच्छे से रिलीज हो गया था तो मैंने निकाल लिया है। कितने डिलीशियस छोले बने हैं। वो बहुत तेल वाले छोलों से अच्छा है कि आप ऐसे कम तेल के छोले खाइए, आपको बहुत पसंद आएगा। एक चम्मच तेल को अच्छे से गर्म कर लिया था, उसमें जीरा और थोड़ा सा kasuri methi आपको इस तरीके से डालना है तड़का लगा के। अब पेपरिका होता है ना, उसका भी तड़का लगा सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है। इसमें डालेंगे और ये लीजिए टोटल आपके दो चम्मच तेल में ये बन के तैयार हो गए हैं छोले। डेढ़ चम्मच तेल पहले मैंने यूज़ किया था और एक चम्मच तेल बाद में, तब ढाई चम्मच तेल। तो गर्मा गर्म आप रोटी नान किसी के साथ भी खाइए, इतने डिलीशियस लगते हैं। मैंने बनाया था तो मेरे घर में सबकी फेवरेट होने वाली है। कम टाइम में झटपट बनने वाले मेहमान आ जाते हैं, कभी भी उनको बना के खिलाइए एकदम हेल्दी तरीके से छोले भटूरे के साथ, नान के साथ, पूड़ी के साथ छोले हर किसी को बेहद पसंद आते हैं। तो इस तरीके की छोले की रेसिपी ज़रूर ज़रूर ट्राई करें एक बार प्लीज़। मेरे कहने पे आप सारे पुराने तरीके भूलने वाले हैं तो जल्दी जाके इसको ट्राई करें, कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको कैसी लगी और पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तब तक के लिए बाय, thanks for watching my.